Hello everyone, welcome to competition career point. आज हम लोग कुरुक्षेत्र से संबंधित महत्वपूर्ण एमसीक्यू करने वाले हैं। आ, इस सेशन में कुल मिलाकर 120 प्लस प्रश्न उत्तर करने वाले हैं। सारे के सारे ऑनलाइनर रहेंगे। आपको इस सेशन को देखने के बाद आपको कोई भी सेशन देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये सेशन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रमुख कथन कुरुक्षेत्र जितना भी प्रमुख कथन है आपको देखने को मिलेंगे। साथ में आ, ये, ये कुरुक्षेत्र का भाग दो है, भाग वन भी देखें क्योंकि उसमें भी आपको बहुत कंसेप्ट मिलेंगे। और साथ में, साथ में इसमें जितने भी प्रश्न बनते थे, जितने भी प्रश्न मैं सारे आपके पास लाने का ट्राई किया हूं, ताकि आपको कहीं भी ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। एक ऐसा कंटेंट है आपको पीजीटी हिंदी का प्रिपरेशन करने में बहुत ही हेल्प होगा। ओके, अगर आप Jharkhand pgt hindi का प्रिपरेशन कर रहे हैं, अगर कोई भी कंटेंट का पीडीएफ चाहते हैं, आप इस व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कीजिए, seven double zero four five zero one four eight six पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और इंडिविजुअल टॉपिक का पीडीएफ या इंडिविजुअल खंड का पीडीएफ या टोटल सिलेबस का पीडीएफ, ये सारे आपके डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन में आपको मेंशन किए हैं, या आप व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। निम्नलिखित पंक्तियां किसने लिखी है? कुरुक्षेत्र ना तो दर्शन है ना ही किसी ज्ञानी के प्रौढ़ मस्तिष्क का चमत्कार, ये तो अंततः एक साधारण मनुष्य का शंकाकुल हृदय की है जो मस्तिष्क के स्तर पर चढ़कर बोल रहा है। किनकी पंक्तियां हैं? रामधारी सिंह दिनकर जी के हैं। नेक्स्ट है पार्थ, यहाँ पर जो मैं आया है किसके लिए आया है वो पूछ रहा हूँ क्वेश्चन। जाता पितामह पास कुछ प्रथम सर की पंक्ति में मैं किसके लिए आया है? युधिष्ठिर के लिए आया है। अब देखिए ये पेड पीडीएफ होगा, आपको ये व्हाट्सएप नंबर पर ही मिलेगा पीडीएफ, आपको टेलीग्राम पर नहीं मिल सकता है क्योंकि इसमें बहुत मेहनत लगा है। आपको कुछ पेमेंट करके ही इसके, इसका पीडीएफ आप परचेस कर सकते हैं। करती प्रतिध्वनि प्राणगत अनिवार्य सत्याघात की कुरुक्षेत्र की इस पंक्ति का कौन सा काव्य दोष है? ग्रामित्व। फोर नंबर, जितना हृदय उतना मलिन जितना कि शीर्ष वलक्ष है, कुरुक्षेत्र की इस पंक्ति में किसे इंगित किया है? कुटिल नीतिज्ञ को। नेक्स्ट प्रश्न जो है, भर गया, भर गया ऐसा हृदय दुख दर्द से फेन या बुदबुद नहीं उसमें उठा, घिंचकर उच्छ्वास बोले सिर्फ हुए पार्थ मैं जाता पितामह पास हूँ। कुरुक्षेत्र की उक्त पंक्तियां किस चरित्र की मनोदशा व्यक्त की है? युधिष्ठिर की।
पविकाय शब्द का प्रयोग कवि ने किसके लिए किया है? तो भीष्म के लिए किया है। हर युद्ध के पहले द्विविधा लड़ती उबलते क्रोध से पंक्ति में द्विविधा क्या है? संज्ञा है। एट नंबर प्रश्न है, रामधारी सिंह दिनकर ने कुरुक्षेत्र में किसका आलंबन आलंबन लेकर युद्ध की समस्या के प्रश्न को उपस्थित किया है? तो भीष्म और युधिष्ठिर दोनों का। नाइन नंबर है, कुरुक्षेत्र से संबंधित कौन सा कथन असंगत है? तो देखिए यहाँ पर ए, सी और डी बिल्कुल सही है। यहाँ पर ये जो कथन है बिल्कुल गलत है, असंगत है। कुरुक्षेत्र का सर्वप्रथम प्रकाशन उन्नीस सौ छियालीस में बिल्कुल सही है। इसका मूल कथानक महाभारत के शांति पर लिया गया, बिल्कुल सही है। इसमें युद्ध और शांति को लेकर गंभीर और विशद चिंतन प्रस्तुत किया है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट प्रश्न है, घिंचकर उच्छ्वास बोले सिर्फ वे पार्थ मैं जाता पितामह पास हूँ, कुरुक्षेत्र में उल्लेखित यह कथन किसका है? युधिष्ठिर का है। अधैर्य का कवि किसे कहा गया है? दिनकर जी को कहा गया है। ट्वेल्व नंबर, रामधारी सिंह दिनकर की किस कृति को आधुनिक युग का गीता कहा गया है? कुरुक्षेत्र। ये इंपॉर्टेंट ऐसा सा प्रश्न बन सकते हैं आपके एग्जाम में। नेक्स्ट, आग और राग का कवि किसे कहा जाता है? दिनकर जी को, रामधारी सिंह दिनकर। फोर्टीन, रामधारी सिंह दिनकर के अनुसार कुरुक्षेत्र में किसका आलंबन लेकर उन्होंने महत्वपूर्ण प्रश्न को कृति में उपस्थित किया है? भीष्म और युधिष्ठिर का। नेक्स्ट प्रश्न है, अब दुरात्मा शकुनी को आशंका हुई, लेखक ने शकुनी को दुरात्मा कहा है क्योंकि शकुनी क्या था? वो बेईमान और चालाक था। सोलह नंबर, आत्मा का संग्राम आत्मा से, देह का संग्राम देह से जीता जाता है। रामधारी सिंह दिनकर यह कथन किस कृति के संदर्भ में कहा गया है? कुरुक्षेत्र के। नेक्स्ट प्रश्न है, कुरुक्षेत्र के प्रथम सर्ग का प्रारंभ किस पंक्ति से होता है? वह कौन रोता है वहां? देखिए सात सर्ग है, सातों सर्ग के पहले जो पंक्तियां हैं उन्हें जरूर जरूर याद करें, जो आपको इस सेशन में देखने को मिलेंगे लास्ट में। कुरुक्षेत्र के कथानक का मूल आधार कौन सा ग्रंथ है? महाभारत। कुटिल नीतिज्ञ युद्ध के पश्चात आश्वस्त होकर क्या सोचता है? युद्ध में रक्त तो बहा किंतु देश की प्रतिष्ठा बच गई। ट्वेंटी नंबर, कवि के अनुसार समान से किनके नाम लिए जाते हैं? जिसका सिंदूर मिट गया है और जिसकी गोद उजड़ गई है, दोनों हो जाएगा आंसर यहां पर। नेक्स्ट, उस हलाहल सी कुटिल दुराग्नि का जो कि जलती आ रही चिरकाल से, इस दुराग्नि का कवि ने क्या कारण बताया है? स्वार्थ लोलुपता।
कवि दिनकर ने स्वार्थ लोलुप सभ्यता के अग्रणी किसे कहा गया है? कुटिल नीतिज्ञ को। नेक्स्ट प्रश्न जो है, विजय पुरुष के नाम पर किच्चड़ नयन का डालता पंक्ति का क्या अर्थ है? सत्यनिष्ठ व्यक्ति सदैव युद्ध के पश्चात रक्तचाप पर आंसू बहाता है तथा विजय पुरुष के युद्ध करने के निर्णय के प्रति अविश्वास और अश्रद्धा व्यक्त करता है। नेक्स्ट प्रश्न है, कवि ने यह क्यों कहा कि लेकिन मनुष्य के प्राण शायद पत्थरों के हैं बने? आंसर है, वह युद्ध में हुए रक्तचाप पर आंसू बहाकर भी पुनः युद्ध की ओर प्रवृत्त होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, पीकर लहू जब आदमी के वक्ष का पंक्ति के माध्यम से कवि ने महाभारत के किस प्रसंग की ओर संकेत किया है? तो नीम के द्वारा दुशासन की छाती का लू पीने का प्रसंग। नेक्स्ट प्रश्न है, नरमेध की लीला हुई जब पूर्ण थी पंक्ति में नरमेघ शब्द किसका संकेतक है? कुरुक्षेत्र के युद्ध में हुए नरसंहार का। नेक्स्ट प्रश्न है, व्रत मुक्त केसी किसे कहा गया? द्रौपदी को। कवि ज्वलित जागृत शिखा प्रतिशोध की वाक्यांश से किसकी ओर संकेत करता है? द्रौपदी। 29 नंबर, वह कौन रोता है वहां इतिहास के अध्याय पर किस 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 सर्ग से से है? तो ये आपका प्रथम सर्ग से है। नेक्स्ट, युद्ध युद्ध अनिवार्य है, यह कथन किसका है? भीष्म का है। नेक्स्ट प्रश्न जो है, युधिष्ठिर अपने मन की बात किससे है करते हैं? तो भीष्म से करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न जो है, आख्यान की दृष्टि से कुरुक्षेत्र का आधार ग्रंथ कौन सा है? महाभारत। महाभारत किस युग की रचना है? द्वापर युग की रचना है। नेक्स्ट प्रश्न है, आधुनिक युग की गीता किसे कहा गया? कुरुक्षेत्र को। 35 नंबर, कौन केवल आत्मबल से जूझकर जीत सकता है देह का संग्राम, यह कथन किसका है? भीष्म का है। केस करसीता किसे कहा गया है? द्रौपदी को। नेक्स्ट प्रश्न जो है, ये भी आपका कथन है, शांति नहीं तब तक जब तक सुख भाग ना नर का सम हो, तो ये जो है भीष्म पितामह का है। 38 नंबर, न्याय शांति का प्रथम न्यास है, यह कथन किसका है? भीष्म पितामह का। नेक्स्ट प्रश्न है, कुरुक्षेत्र के कथानक आधार क्या है? महाभारत। कुरुक्षेत्र किस प्रकार काव्य है? तो प्रबंध काव्य है, इंपॉर्टेंट है। दिनकर किस काल के कवि हैं? छायोत्तर काल के हैं। रामधारी सिंह दिनकर की काव्य भाषा है खड़ी बोली और कुरुक्षेत्र की भाषा की रचना है खड़ी बोली हिंदी। नेक्स्ट प्रश्न है, कुरुक्षेत्र का संबंध किस युग से है? द्वापर युग से है।
45 कुरुक्षेत्र में कुल कितने सर्ग हैं? 7 सर्ग हैं। नेक्स्ट, कुरुक्षेत्र की मूल समस्या क्या है? युद्ध और शांति की समस्या। नेक्स्ट प्रश्न जो है, कुरुक्षेत्र में सबसे शक्तिशाली चरित्र किसका है? भीष्म पितामह का। 48 नंबर, रक्त से छाने हुए इस राज्य को वज्र हो कैसे सकूंगा भोग में, यह कथन किसका है? युधिष्ठिर का है। 49 नंबर, भीष्म पिता किस विचारधारा से प्रभावित दिखते हैं? मार्क्सवादी विचारधारा। युधिष्ठिर किस विचारधारा से प्रभावित दिखते हैं? गांधीवादी विचारधारा से प्रभावित प्रभावित। नेक्स्ट प्रश्न है, कुरुक्षेत्र का कवि कवि है कैसा? आशावादी कवि है। 52 नंबर, इतिहास के अध्याय पर कौन रो रहा है? युद्ध विरोधी और शांतिकामी। लोहू सनी जीत मुझे दिखती अशुद्ध है, यह कथन किसका है? युधिष्ठिर। यह कथन किसका है? युधिष्ठिर का। दिनकर को किस कृति के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है? उर्वशी के लिए। कुरुक्षेत्र में पात्रों की कुल संख्या कितनी है? 2 पात्र हैं। भीष्म के पिता कौन थे? शांतनु। कुरुक्षेत्र में महाभारत को किसने निष्फल कहा है? युधिष्ठिर ने। 58 युधिष्ठिर की माता का क्या नाम था? कुंती। अश्वत्थामा के पिता कौन थे? द्रोण। कुरुक्षेत्र में कुल कितने पात्रों के बीच संवाद हुआ? 2 पात्रों के बीच में। हारी हुई जाति की सहिष्णुता अभिशाप है, यह उक्ति किसकी है? भीष्म पितामह का। कुरुक्षेत्र के किस सर्ग में सच्ची शांति और कृत्रिम शांति का उल्लेख है? चतुर्थ सर्ग। कुरुक्षेत्र के किस सर्ग को कवि ने क्षेपक कहा है? षष्ठ वर्ग को, ये इंपॉर्टेंट है। कुरुक्षेत्र में कौन थे किसे कहा गया है? युधिष्ठिर को। ब्रह्मचर्य के व्रती, धर्म के महास्तंभ, बल के आगार, परम विरागी पुरुष किसे कहा गया है? भीष्म पितामह को। कवि के अनुसार कुरुक्षेत्र की रचना किसके अनुकरण पर नहीं हुई है? तो यह देखिए कृष्ण, भगवान कृष्ण बिल्कुल है, भीष्म पिता इस पर भी है, अनुकरण हुआ है, धर्मराज युधिष्ठिर इस पर भी हुआ, लेकिन भगवान व्यास नहीं। 67 नंबर, किस पुस्तक या ग्रंथ के संबंध में यन भारत सन भारत की के संबंध में यन भारत सन भारते की कहावत का उल्लेख किया गया है? महाभारत। कुरुक्षेत्र प्रबंध काव्य की रचना कब हुई थी? 1946।
सिक्सटी नाइन, युद्धोपरांत अपनी शंका समाधान के लिए युधिष्ठिर कहाँ पहुंचते हैं? भीष्म पितामह के पास। कुरुक्षेत्र किसका प्रतीक है? युद्ध का। नेक्स्ट प्रश्न है, कुरुक्षेत्र में पविकाई कहा गया है भीष्म को। सेवेंटी टू नंबर, मुख्य है कर्ता हृदय की भावना कथन किसका है? भीष्म पितामह का। दिनकर मूलतः कवि है श्रृंगार के। सेवेंटी फोर, कुरुक्षेत्र में प्रबंध की एकता है विचारों की एकता को लेकर। नेक्स्ट प्रश्न जो है, मनुष्य की सारी समस्याओं की जड़ है युद्ध की समस्या। नेक्स्ट प्रश्न है, कुरुक्षेत्र के कथानक आधार क्या है? युद्ध और शांति की समस्या। सेवेंटी सेवन, हार से मनुष्य की ना महिमा घटेगी और तेज ना बढ़ेगा किसी मानव का जीत से। ये पंक्तियां कुरुक्षेत्र के किस सर्ग से संकलित है? सप्तम सर्ग से। कुरुक्षेत्र काव्य का प्रतिपाद्य क्या है? युद्ध की समस्या। सेवेंटी नाइन नंबर, सत्य त्याग त्याग कर सन्यासी हो जाना कौन चाहते थे? युधिष्ठिर। कुरुक्षेत्र की केंद्रीय समस्या है युद्ध की। एटी वन नंबर, महाभारत में युद्ध किसके कारण हुआ था? दुर्योधन के द्वेष के कारण। नेक्स्ट प्रश्न है, आ गए हम पार तुम उस पार हो, यह कथन किसका है? कौरव के प्रतिनिधि दुर्योधन का। उल्लास जड़ समुदाय का क्या अर्थ है? अपने आनंद में डूबा संवेदनाहीन समुदाय। 84 नंबर, एक ऐसा भी पुरुष है जो विकल्प पंक्ति के द्वारा कभी किस पुरुष की ओर संकेत कर रहे हैं? युधिष्ठिर का की ओर। कवि ने जीवितों का व्यंग किसे कहा है? विजयी पांडव के हर्ष ध्वनि को। नेक्स्ट प्रश्न है, मनुष्य रणभूमि में किसे रोता हुआ देखता है? सत्य को। 87 नंबर, युद्ध में वीरगति को प्राप्त लोग किससे दूर हो गए थे? तो तीनों से, ईर्ष्या से, द्वेष से, हाहाकार से। ऑप्शन डी सही होगा। सिंधु के पार होने का क्या अर्थ है? एक कुरुक्षेत्र में आया हुआ है, सिंधु के पार होने का क्या अर्थ है? मृत्यु हो जाना। 89 नंबर, महाभारत के युद्ध के स्वप्न अंत शून्य सा क्यों कहा गया है? अब दुर्योधन के लिए महाभारत का युद्ध निरर्थक हो गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, युधिष्ठिर क्या सुना रहे हैं? पांडवों की हर्ष ध्वनि और मन की ध्वनि, दोनों होगा यहां पर। 91, समर की मेदिनी किसे कहा गया है? कुरुक्षेत्र की भूमि को। 93 नंबर, युधिष्ठिर वास्तव में युद्ध के द्वारा क्या प्राप्त करना चाहते थे? शांति और सौहार्द। नेक्स्ट प्रश्न है, तत्व का करगत हुआ या उड़ गया पंक्ति में किस तत्व की बात की गई है? शांति, सौहार्द।
95 नंबर, कवि के अनुसार युधिष्ठिर को युद्ध के पश्चात क्या मिला? व्यंग या पश्चाताप। कवि ने महाभारत युद्ध को वृथा निष्फल क्यों कहा है? शांति और सद्भाव न स्थापित होने के कारण। नेक्स्ट प्रश्न है, युधिष्ठिर को यह क्यों महसूस हो रहा है कि वे इस राज को नहीं भोग पाएंगे? राज भीषण रक्तचाप से प्राप्त हुआ। कौन से शब्द किस लिए प्रयुक्त हुआ है युधिष्ठिर के लिए? 99 नंबर है, युधिष्ठिर की स्मृति में ब्रज सा टूटकर क्या गिरा? अभिमन्यु की स्मृति। 100 प्रश्न है, पार्थ मैं जाता पितामह पास हूं पंक्ति किस, किसने किससे कही है? युधिष्ठिर ने अर्जुन से। नेक्स्ट प्रश्न है, युधिष्ठिर युद्ध के लिए किसे उत्तरदायी मानते हैं? पांच पांडवों के द्वेष को। नेक्स्ट प्रश्न है, वह कौन रोता है वहां पंक्ति में कौन शब्द किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? सत्य और युधिष्ठिर। दिनकर एक कवि होने के साथ साथ भारत में किस अन्य नाम से प्रसिद्ध है? राष्ट्रकवि। नेक्स्ट प्रश्न है, कुरुक्षेत्र पर दिनकर को कौन सा पुरस्कार प्राप्त हुआ है? काशी नागरिक प्रचारिणी सभा पुरस्कार। नेक्स्ट प्रश्न है, द्रौपदी ने कितने वर्ष तक केस खुले रखे थे? 13 वर्ष। नेक्स्ट प्रश्न है, भीम ने भी, भीम ने द्रौपदी के पांचों पुत्रों की मृत्यु का बदला किस प्रकार लिया? अश्वत्थामा के मस्तक की मणि निकालकर द्रौपदी को देकर। नेक्स्ट प्रश्न है, कुरुक्षेत्र के युद्ध के बाद कौरवों का श्राद्ध करने के लिए कौन से सलाह था? धृतराष्ट्र और गंधारी। नेक्स्ट प्रश्न है, ज्वलित जागृत शिखा प्रतिशोध का क्या अर्थ है? बदले की जलती हुई आग। एक वृद्धा एक अंधे के सिवा पंक्ति से किसकी ओर संकेत किया गया है? गंधारी और धृतराष्ट्र। नेक्स्ट प्रश्न जो है, कुरुक्षेत्र विजय के पश्चात कौन विकल हुआ था? युधिष्ठिर। 111 नंबर, कवि के अनुसार दुराग्नि की विषैली लपटें किससे फैलती, किससे फैलती है? विषैली व्यक्तियों के सांस से। नेक्स्ट प्रश्न है, इस दंश, इस दंश का दुख भूलकर पंक्ति में किस दंश को भूलने की बात कही है? रक्तचाप का। 113 प्रश्न है, सहसा विपंची पर लगे कोई अपरिचित हाथ ज्यों पंक्ति रेखांकित शब्द का अर्थ कहिए, माने विपंची का क्या अर्थ है? बिना। नेक्स्ट प्रश्न है, मनुष्य युद्ध भूमि में किसे रोता हुआ देखता है? सत्य को। नेक्स्ट प्रश्न है, भीष्म का मन कब प्रशांत हुआ? तो यह भीष्म होगा। दुशासन की छाती का लहू पीकर।
नेक्स्ट प्रश्न है, उल्लास जड़ समुदाय किसे कहा गया है? पांडव और उनके समर्थकों को। नेक्स्ट प्रश्न जो है, एक ऐसा भी पुरुष है जो विकल बोलता हो कुछ भी नहीं पर रो रहा है, पंक्ति किस किससे संबंधित है? युधिष्ठिर से। युद्ध के कारणों का विचार कुरुक्षेत्र के किस सर्ग से हुआ है? चतुर्थ सर्ग से हुआ है। दिनकर के समकालीन कवि हैं हरिवंश राय बच्चन। संस्कृत चिंतन पर दिनकर की कृति है संस्कृत के चार अध्याय। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भी देख लीजिए यहाँ पर आप लोग। कुरुक्षेत्र देखिए प्रबंध काव्य है, डायरेक्ट याद रखिए, रचनाकार याद ही रहेगा। किस प्रकार का काव्य है? विचारात्मक और समस्या प्रधान काव्य है। सात सर्गों में बटा हुआ है। कुरुक्षेत्र का विषय क्या है? देखिए महाभारत की पृष्ठभूमि पर लिखी गई है। महाभारत की युद्ध समस्या को वर्तमान की समस्या से जोड़ा गया है। इसके प्रमुख पात्र अर्जुन, कृष्ण, भीष्म, युधिष्ठिर, पांडव आदि हैं, लेकिन मुख्य पात्र दो ही हैं, युधिष्ठिर और भीष्म। इनकी कृतियां याद कर लीजिए। अब देखिए यहाँ से कुछ और भी हैं आपको देखने को थोड़ा मिलेंगे। ये जब जो पीडीएफ लेंगे उन्हीं को ये मिलेगा, अदरवाइज आपको यूट्यूब पर तो नहीं मिल पाएगा ये। और वो मैक्सिमम क्वेश्चन तो आपको लोग जानते ही होंगे, जो इसमें मैं पहले बताया हूँ उसी में से कुछ कुछ इंक्लूड क्वेश्चन होंगे, कुछ ही कुछ क्वेश्चन ज़्यादा नया नया मिलेंगे। देखिए यहाँ पर एक नया प्रश्न जो ये है आपके पास, देखिए कुरुक्षेत्र का प्रतिपाद्य विश्व युद्ध नहीं शांति है, विश्व कला नहीं मनुष्य मात्र की एकता है, कथन किस आलोचक का है? शिवचंद शर्मा जी का है। ये थोड़ा नया प्रश्न देखने को मिला। हाँ ये भी देखिए, ये भी कुरुक्षेत्र में सा, साम्यवाद का प्रतिपादन हुआ है, यह कथन किसका है? विश्वनाथ मिश्र जी का है। हाँ ये भी प्रश्न है। महाभारत के युद्ध के पश्चात युधिष्ठिर हृदय के अंतर्द्वंद और आत्मग्लानि के शमन के लिए किसके पास जाने का निश्चय करते हैं? भीष्म पितामह। हाँ ये भी प्रश्न है। कुरुक्षेत्र का उद्देश्य बुद्धि के अत्याचार तथा विषमताओं को निराकरण और विज्ञान के स्थान पर स्नेह की स्थापना करना है, यह कथन किसका है? डॉक्टर नागेंद्र जी का है। युधिष्ठिर को महाभारत के युद्ध से क्या प्राप्त हुआ? अशांति, आत्मग्लानि और पश्चाताप। रक्त से छाने हुए इस राज्य को ब्रज वज्र हो कैसे सकूंगा भोग में, यह कथन किसका है? युधिष्ठिर का है। हाँ ये भी है नया प्रश्न। शेष क्या है? व्यंग्य ही तो क्या भाग का कथन, कथन किसका है? युधिष्ठिर का है। युधिष्ठिर महाभारत के युद्ध से क्या प्राप्त करना चाहते हैं? शांति और आत्मसंतोष।
धर्मराज युधिष्ठिर के अनुसार जो लोग मर चुके हैं वे इस संसार में जीवितों के लिए क्या छोड़े गए हैं? ईर्ष्या, द्वेष, दम, क्रंदन और कपट। किनके लिए महाभारत का युद्ध और उससे उसमें होने वाला नरसंहार का एक बीते हुए स्वप्न की तरह निसार है? जो लोग मर चुके हैं अथवा कौरव। आ गए हम पार तुम उस पार, कथन किसका है? दुर्योधन का। कुरुक्षेत्र में आए सब वेणी का क्या अर्थ है? बालों का गूंथकर बांधना। लोग वे सब जा चुके हैं, पंक्ति का अभिप्राय है कौरव कुल का नाश। पार्थ किसे कहा गया? अर्जुन को कहा गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, द्रोण सूत के के शीश की मणि छीनकर पंक्ति में द्रोण सूत किसके लिए कहा गया है? अश्वत्थामा के लिए। नेक्स्ट प्रश्न है, मानवी तथा ज्वलित जागृत शिखा अग्निशिखा प्रतिशोध की, ये उस पंक्ति किसकी ओर आई है? द्रौपदी के लिए। ये भी बता चुके हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, फिर मारता मारता फिर मारता मार, मरता विजय पाकर बहाता अश्रु मैंने आंसू, प्रस्तुत पंक्ति में कवि किन अश्रुओं की मैंने आंसुओं की बात कर रहा है? पछतावे की आंसू। परेशान शब्द का अर्थ क्या है? संतोष से भरा हुआ। कुरुक्षेत्र के प्रथम सर्ग में प्रथम सर्ग में वज्रांग किसके लिए आया हुआ? भीम के लिए आया हुआ है। कुरुक्षेत्र के प्रथम सर्ग में व्रत मुक्त केसी किसके लिए आया हुआ? द्रौपदी के लिए। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट थ्योरी भी आप देख लीजिए, कुरुक्षेत्र से संबंधित जितना भी थ्योरी आता है आपको क्या क्या याद रखने हैं, सारे पॉइंट टू पॉइंट ये कथन बोल सकते हैं, कथन आपको याद रखना चाहिए कि क्या क्या आपको याद रखने वाला चीज़ है। देखिए सारे इस थ्योरी आपको पीडीएफ के फॉर्म मिलेंगे, एक ही पीडीएफ में सारे मिल जाएंगे। देखिए यहाँ पर किनका क्या कथन है वो भी ये देखिए, सब सब इस पर बहुत अच्छा कलेक्शन किया हुआ है, कहीं भी खोजने की कोई जरूरत ही नहीं है आपके लिए।
और देखिए आपको यहाँ से बताया था कि प्रथम सर्ग कहाँ शुरू होता है वो भी याद रखिए, प्रीवियस प्रश्न पूछा गया था। द्वितीय सर्ग कहाँ शुरू होता है उसे भी याद रखिए। तृतीय सर्ग कहाँ शुरू होता है ये भी याद रखिए आप लोग। चतुर्थ सर्ग कहाँ से स्टार्ट होता है ये भी, मैंने सभी को आपको याद रखने हैं। और साथ में देखिए जो ये पहला भाग मेरा था, जो मैं पहले वीडियो अपलोड कर चुका था पदकृतियाँ माने कि कुरुक्षेत्र का, उससे भी ये भी इसमें भी बहुत ज़्यादा मैंने कि मैंने कि इंपॉर्टेंट है, तो इसमें भी मैं इसको इसी में ऐड कर दूंगा। जब आप परचेस कीजिएगा दोनों आपको साथ मिलेगा। इस, इस वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगा है, तो आप जरूर जरूर लाइक जरूर कीजिएगा। देखिए ये तो है डाला हुआ है, प्रीवियस वीडियो है ये पूरा का पूरा, देखिए बहुत अच्छा कलेक्शन किया हुआ है, आपको कहीं ढूंढने की जरूरत नहीं है। ओके, कंटेंट को जरूर लाइक कीजिएगा। Thank you so much for watching my video.